हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल knowledge FataFat में। मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो गाइज आज हम बात करने वाले यूपी Scholarship 2020 के बारे में। जी हाँ गाइज, आपको पता होगा पिछले दो दिन पहले कई छात्रों का status चेंज हो चुका है। जी हाँ गाइज, मोस्टली थर्टी टू फोर्टी परसेंट छात्रों का status फिर से चेंज हो चुका है। हालांकि सभी लोगों का status चेंज नहीं हुआ है, लेकिन बहुत सारे लोगों का चेंज हुआ है। तो उसके बाद बहुत सारे इंस्टाग्राम पर मैसेज आ रहे हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट आ रहे हैं, सर मेरा ब्लॉक्ड बाय डायरेक्टरेट हो गया। जी हाँ गाइज, पहले वेरीफाइड था लेकिन ब्लॉक्ड बाय डायरेक्टरेट हो गया। ऐसा मोस्टली फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट छात्रों ने मुझे जितने status भेजे उनमें सबका ब्लॉक्ड बाय डायरेक्टरेट हो गया है। और कुछ लोगों का एनबीए ग्रेडिंग की वजह से दिखाई दे रहा है कि आपका एनबीए ग्रेडिंग नहीं है, college A C A C I T E approve नहीं है। तो दोनों टॉपिक पर हम लोग कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि एनबीए ग्रेडिंग का जो फंडा है आप लोगों को मैं डिटेल में समझाऊंगा, क्योंकि आप लोग I think कि समझ नहीं पाए हो अभी तक। तो मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि ब्लॉक बाय डायरेक्टरेट क्या होता है, एनबीए ग्रेडिंग का क्या मैटर है, status में ये क्यों शो रहा है, इसका सोल्यूशन कैसे निकालना है और क्या अब Scholarship आएगी या नहीं आएगी। अगर आएगी तो अभी हमें कब तक वेट करना है, क्योंकि अब इसके बाद मैं आपको डेट नहीं दूंगा। जो मैं डेट बताने वाला हूँ उस डेट तक आपको वेट कर लेना, उसके बाद वेट नहीं करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो गाइस यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो मैंने status एनबीए ग्रेडिंग वाला यहाँ पर ओपन करके रख दिया। अभी मैं सारा कुछ डिटेल में बताता हूँ। उससे पहले गाइस मैं आपको बताऊँ, आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है यार, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके तब वीडियो देखा करो, क्योंकि यार ट्वेंटी परसेंट ऐसे सब्सक्राइबर हो जो मेरा चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो देखते हो। एट्टी से एबव परसेंट इतने स्टूडेंट है जो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं लेकिन मेरा डेली वीडियो देखते हैं। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर लो। तो क्या जाता है आप लोगों का, आपको अपडेट भी मिलती रहेगी और मेरा भी काम होता है कि आप लोगों को अपडेट करना। तो चलिए फिलहाल आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं गाइज, ये पहले हम लोग बात करेंगे एनबीए ग्रेडिंग के बारे में। मैं आपको डिटेल में बारीकी से समझा देता हूँ, इसके बाद आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ समझ जाओगे। उसके बाद ब्लॉक्ड बाई डायरेक्टरेट को क्या करना है उसको भी मैं आपको डिटेल में बताऊँगा। तो वीडियो का हर पार्ट इंपॉर्टेंट होगा, स्किप मत करिएगा प्लीज़। तो चलिए, college does not possess NBA grading, आप लोग देख रहे हो यहाँ पर क्या लिख रहा है। तो इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ, जिसको पता है तो आप वीडियो स्किप कर सकते हो, नहीं पता है तो ध्यान से सुनो। College does not possess NBA grading A I C T approved professional first year course. तो इसमें क्या बोला गया है, ए आई सी टी आपको पता होगा एन बी ए ग्रेडिंग और नैक ग्रेडिंग। आप लोग जाओगे क्रोम ब्राउजर पर सर्च कर लोगे, वो सब दे देगा। तो ये जो एन बी ए ग्रेडिंग होता है, नैक ग्रेडिंग होता है, ये किसी भी कॉलेज के लिए अनिवार्य होता है इंडिया के अंदर। इंडियन गवर्नमेंट इसको लागू की है कि अगर आप प्रोफेशनल कोर्स किसी छात्र को कराते हो, प्रोफेशनल कोर्स में क्या आता है, B tech, B pharm, M B A, ये सब प्रोफेशनल कोर्स जो होते हैं जिसमें लाखों की फ़ीस लगती है। तो अगर ये कोर्स आप कराते हैं तो आपके कॉलेज के पास एन बी ए और नैक नैक ग्रेडिंग की अप्रूवल होना चाहिए।
ये हमारा इंडियन गवर्नमेंट कहती है। और जो कि इसमें यूपी गवर्नमेंट क्या बोलती है कि अगर आपका कॉलेज एनबीए ग्रेडिंग से अप्रूव नहीं रहेगा जिसमें आप पढ़ाई करते हो तो हम आपको Scholarship नहीं देंगे, क्योंकि एनबीए ग्रेडिंग से ये पता चलता है कि हाँ भाई ये कॉलेज अप्रूव्ड है। अब आप जिस कॉलेज में एडमिशन लिए हो, अब कोई मायने नहीं है। आप अभी पिछले दिनों न्यूज़ भी आई थी, मैं आपको अभी वो भी दिखाऊंगा डिटेल में। उसमें बताया गया था कि पूरे यूपी में कुछ ही ऐसे कॉलेज हैं जिनके पास एनबीए और नए ग्रेडिंग की मान्यता प्राप्त है। तो क्या कहा था गवर्नमेंट ने कि इस बार से जो Scholarship आप लोगों को लेनी है बीस वाली, जिसकी मिली नहीं है, इस बार में जो भी छात्र फर्स्ट ईयर में एडमिशन कराए हैं उनको Scholarship हम नहीं देंगे अगर एनबीए ग्रेडिंग से उनका कॉलेज अप्रूव नहीं होगा, एनबीए ग्रेडिंग और नैक से। और जिनका अप्रूव्ड होगा उनको देंगे और जिनका अप्रूव नहीं होगा उनको नहीं देंगे। इसी बार वाली Scholarship की मैं बात कर रहा हूँ जो 2020 वाली अभी मिली नहीं है, ये बोला गया था। और ये बोला गया था उसमें कि second year, third year, fourth year जो पहले से Scholarship लेते आ रहे हैं उनको हम Scholarship देंगे, ये फार्मूला कहा गया था। लेकिन फिर बीच में अपडेट आई थी कि एनबीए ग्रेडिंग और नैक ग्रेडिंग की अनिवार्यता 2025 तक ख़त्म कर दी गई है। तो चलिए वो न्यूज़ मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर मैं आगे बात करता हूँ। तो गाइज आप लोग ये देख सकते हो यहाँ पर क्या लिख रखा है। ये जो अपडेट आई थी मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाई थी, क्योंकि मैं यार जो भी पल पल की अपडेट होती है, कोई भी अपडेट ऐसी नहीं होगी यूपी Scholarship की जो मैं आपका भाई इस चैनल पर न दिया और छोटी से बड़ी हर एक अपडेट देता हूँ। शुल्क भरपाई के लिए यहाँ पर देखो, शुल्क भरपाई के लिए ग्रेडिंग की अनिवार्यता होगी ख़त्म, ये न्यूज़ आई थी। तो सभी लोग इस वीडियो को सबसे पहले तो लाइक करके शेयर कर दो ताकि सबको पता चल सके। तो यहाँ पर देखो क्या लिखा गया था, कोरोना संक्रमण के दौर में, यहाँ पर देख सकते हो क्या लिखा गया है, कोरोना संक्रमण के दौर में निजी विश्वविद्यालयों और तकनीकी संस्थानों के लिए अच्छी खबर है। प्रदेश में शुल्क भरपाई के लिए नैक और एनबीए की ग्रेडिंग की अनिवार्यता 2024-25 तक छूट रहेगी। जी हाँ गाइस, ये क्यों प्रस्ताव भेजा गया था? ये शासन पास प्रस्ताव भेजा गया था कि 2024-25 तक नैक और एनबीए ग्रेडिंग की अनिवार्यता समाप्त कर दी जाएगी कोरोना के कारण। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरा दिया भी गया है कि प्रदेश में अट्ठासी, अट्ठाईस, अट्ठाईस निजी विश्वविद्यालय है, इनमें से सिर्फ पाँच के पास नैक की ग्रेडिंग है। वहीं करीब 2000 तकनीकी संस्थानों में से बमुश्किल 25 ही एनबीए ग्रेडिंग प्राप्त है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कितनी बदतर हालत हम लोगों की यूपी के कॉलेज की है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ एडमिशन लेने से पहले सब कुछ सोच लिया करो। तो लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या कहा है, इस न्यूज़ को आप लोग पूरा पढ़ सकते हो, नहीं तो मैं आपको इंस्टाग्राम के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी हूँ, वहाँ पर फॉलो करके मुझे मांग लीजिएगा, मैं आपको दे दूंगा, आप लोग भी पढ़ लीजिएगा, डिटेल में सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो इन्होंने यहाँ पर देखिए क्या कहा था, हम सीधे मुद्दे पर आते हैं। इन्होंने बोला है कि 2024-25 तक एनबीए ग्रेडिंग की और नए ग्रेडिंग की जो अनिवार्यता है उसको हम ख़त्म करेंगे और समाज कल्याण विभाग शासन को प्रस्ताव भेजेगा, ये कहा गया था। तो इससे, इससे तो ये बात साफ जाहिर होती है कि जो बोले थे ये कि फर्स्ट ईयर वालों को नहीं मिलेगी Scholarship, वो सब अनिवार्यता ख़त्म हो गई। तो फर्स्ट ईयर हो सेकेंड ईयर हो चाहे जो भी हो, एनबीए ग्रेडिंग है अगर आपको आप में दिखा रहा है तो आपको Scholarship मिलेगी।
क्योंकि इस रूल के अकॉर्डिंग जो ये न्यूज़ आई है, मैं अपने आप से नहीं बता रहा हूँ, जो ये न्यूज़ आई है इसके अकॉर्डिंग आपको Scholarship मिलेगी। अब आपको करना क्या है, आप घर बैठे Scholarship तो देंगे नहीं, डी डब्ल्यू वाले इतने परेशान कर दिए, सबको पता होगा, गाली सुनने के अलावा कुछ किसी के पास बचा नहीं है। तो आपको बहुत करना होगा, अपने डी डब्ल्यू ऑफिस जा सकते हैं, वहाँ नहीं सुनवाई होती तो लखनऊ जा सकते हो, लखनऊ नहीं जा पाते हो तो घर पर रहो, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि अब ये लोग अपने मन का कर रहे हैं। और Scholarship कब तक मिलेगी वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। पहले डायरेक्टरेट वालों का मैं दिखा देता हूँ, फिर मैं एन बी ए ग्रेडिंग और डायरेक्टरेट दोनों को बताता हूँ क्या करना है। तो देखिए गाइस, जब से स्टेटस अपडेट हुआ है तो ये ब्लॉक्ड बाय डायरेक्टरेट ऑलमोस्ट सभी छात्रों में दिखाई दे रहा। तो मैं ये बोलूँगा आप लोगों से, अगर आप लोग वीडियो देख रहे हो जिसके जिसके में ब्लॉक्ड बाय डायरेक्टरेट शो हो रहा है, तो आप लोग कृपया कष्ट करके मुझे कमेंट सेक्शन में ये बता दो कि आपका कोर्स कौन सा है, कैटेगरी कौन सा है और इसके पहले आपका क्या शो हो रहा। तो बस इतना आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, समय मिले तो आप लोग बता दो कि आपका कोर्स कौन सा है, कैटेगरी कौन सा है और ब्लॉक्ड बाय डायरेक्टरेट शो होने से पहले क्या शो हो रहा था। तो मैं इसके बारे में कंप्लीट अभी जानकारी लूँगा, फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। आप लोग घबराने की बात नहीं, जितना मैं बोला उतना आप लोग पहले कमेंट सेक्शन में कर दो, और जो इंस्टाग्राम चलाता है तो इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर दो, इतना आप लोग FataFat से जाओ कर दो। इसके बारे में मैं कंप्लीट वीडियो लाऊंगा। और एन बी ए ग्रेडिंग की बात हुई और इसकी बात हुई, चाहे मास्टर फीस not found की बात, तो आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट जा सकते हो, अप्लीकेशन दे सकते हो। अब इसके अलावा जिनका अनअवेलेबिलिटी ऑफ फंड दिखाई दे रहा है, तो आप बोले सर कुछ हो सकता है, तो आप कुछ नहीं कर सकते। अब मैं जो बता रहा हूँ रियल बता रहा हूँ, आप कुछ नहीं कर सकते अब उसमें। अब आप बहुत कर सकते हो कि डी डब्ल्यू ऑफिस जाके वहाँ पर अप्लीकेशन दे सकते हो। और बहुत डिस्ट्रिक्ट में डी डब्ल्यू वाले तो ऐसे हैं जो बोले कि हमें कुछ नहीं पता, आप लोग जाओ घर, हमें कुछ नहीं पता, Scholarship नहीं आएगी, ऐसे बोल रहे हैं। उनका रवैया भी बहुत ही ख़राब है, सही बताऊँ तो। तो वो इसलिए बोल रहे हैं कि जो भी काम अभी आपका चल रहा है वो D W O head office Lucknow से चल रहा है। वो आपका कहाँ से काम चल रहा है अभी लखनऊ से। न्यूज़ में भी बोला गया था कि हम गवर्नमेंट से आर्डर लेके तभी Scholarship देंगे। तो जो भी अपडेट आपको अभी मिल पाएगी वो लखनऊ के हेड ऑफिस से ही मिल पाएगी। आपके डिस्ट्रिक्ट वालों शायद कई लोग तो बेवकूफ़ भी बैठे रहते हैं, उनको नहीं पता है। तो लखनऊ वाले हेड ऑफिस से जो भी अपडेट मिलेगी तब जाके आपके डिस्ट्रिक्ट वाले आपको बताएंगे, समझ गए। तो आप लोग लखनऊ जा सकते हो, नहीं जा सकते हो तो मैं कहूँगा जो न्यूज़ आई उसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि 20-25 जून के अंदर जिनका ट्रांजैक्शन फेल हुआ था, जो जो एलिजिबल है उनको Scholarship दे दी जाएगी। अब उसके बाद नहीं आती तो फिर आप लोग वेट करना एकदम बंद कर देना। 25 तारीख के बाद नहीं आती तो भूल जाना, Scholarship नहीं आएगी। फिर नेक्स्ट ईयर जो फॉर्म आएगा उसको भरिएगा, उसमें Scholarship सबको मिलेगी। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो थोड़ा लेंथी हो गई, लंबी हो गई, उसके लिए सॉरी चाहता हूँ, लेकिन यार ज़रूरी था क्योंकि आप लोगों के अंदर बहुत सारा डाउट था। तब तक के लिए bye bye, take care. Video कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।